नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar. डेली newsbulletin में आपका स्वागत है। इसके मुख्य प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। बारिश के साथ गिर रही है बिजली, मंगलवार को हुई तीन लोगों की मौत। एमबी कॉलेज में हुई मारपीट, कर्मचारी और छात्र नेता भिड़े। आईटीआई मैदान के पास चली गोली, तीन पुलिस की हिरासत में। 20 जुलाई तक अंबेडकर व कर्पूरी ठाकुर छात्रावास के लिए करे आवेदन। कृषि टास्क फोर्स की बैठक, खाद की बिक्री पर नजर रखने का निर्देश। कन्या आवासीय विद्यालय के लिए 12 जुलाई तक लिए जाएंगे आवेदन। पत्नी करना चाहती है पढ़ाई, पति ने कहा ना, थाने पहुंचा मामला। डीएम का निर्देश, बिजली कटौती की सूचना मीडिया को दे विभाग। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल, गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। आप खबरों की चर्चा विस्तार से। जिले में बीते दिन झमाझम बारिश हुई। इस दौरान कई जगह आकाशीय बिजली गिरने की घटनाएं भी हुई। औद्योगिक थाना के दहिवर में रामाशंकर महतो, सिकरौल थाना के बराढ़ी में गौरी शंकर यादव तथा इसी थाना क्षेत्र के मोहनपुर गांव में कंचन देवी, कुल तीन लोगों की मौत की सूचना है। यही नहीं है कि सिर्फ इन्हीं तीन जगहों पर बिजली गिरी है, सिमरी के इलाके में भी बिजली गिरने से एक मवेशी की मौत की सूचना है। कहने का सीधा तात्पर्य है, जब बारिश हो तो पेड़ों के आसपास भी खड़ा होना इन दिनों खतरे से कम नहीं है। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, एमबी कॉलेज में बीते दिनों मारपीट हुई। आप जो यहाँ तस्वीर देख रहे हैं, यह बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है और इसमें एमबी कॉलेज के कर्मचारी नगर थाना में बैठकर अपनी शिकायत दे रहे हैं। सूचना के अनुसार भरत चौबे जो रसायन विज्ञान के प्रोफेसर हैं, वे घायल हुए हैं। दूसरे पक्ष से तुषार विजेता राजद छात्र के नेता हैं और रवि यादव जो एमबी कॉलेज छात्र यूनियन के नेता हैं, इन लोगों के साथ भी मारपीट हुई है। तुषार का भी कहना है उसका सर फट गया है। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, नगर थाना क्षेत्र के आईटीआई मैदान के समीप सोमवार की रात साढ़े बारह बजे के लगभग आपस में बैठकर पार्टी कर रहे युवकों के बीच बकझक हुई और इस दौरान गोली चल गई, जिसमें मलाटोली का रहने वाला विशाल कुमार मल घायल हुआ है। उसकी शिकायत पर मौके पर पहुँची पुलिस ने वहाँ से तीन असलहे भी बरामद किए हैं, तीन चार लोग हिरासत में लिए गए हैं। यह तस्वीर विशाल की है। आप पूरी जानकारी मुख्यालय डीएसपी से सुन लीजिए।
विशाल नामक व्यक्ति को गोली लगी है। तीन चार लोग नशे की हालत में फायरिंग किए थे करीब साढ़े बारह बजे रात्रि में, लेकिन पुलिस त्वरित कार्रवाई, उनको सूचना मिलने के बाद त्वरित कार्रवाई करते हुए वहाँ से छः व्यक्तियों को गिरफ्तार की है और दो से दो ऑटो ये राइफल और 18 गोली के साथ लाइसेंसी राइफल है। ये बताया जा रहा है कि शशि पांडे पूर्व में भी गोलीबारी किया था और उसका एक लाइसेंसी हथियार जब्त किया गया था। पुनः उनकी ही एक हथियार है।
कैसा सर ये ग्रुप है और किस प्रकार से ये लोग रात को मतलब?
कुछ लोग खाने पीने के नशे के हालत में थे, वो अपना कर रहे थे और उसमें एक शशि पांडे हैं, उनका इतिहास रहा है, थाना पर लाया गया है, उन लोग से गहन पूछताछ भी चल रही है।
बुलेटिन की चौथी सुर्खी है 20 जुलाई तक अंबेडकर छात्रावास के लिए अनुसूचित जाति तथा कर्पूरी ठाकुर छात्रावास के लिए अति पिछड़ा वर्ग के छात्र आवेदन कर सकते हैं। स्थिति का विस्तार हुआ है, आप जल्द ही कल्याण विभाग से इसके बारे में संपर्क करें। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, डीएम अंशुल अग्रवाल ने बीते दिन मंगलवार को कृषि टास्क फोर्स की बैठक अपने कार्यालय कक्ष में आयोजित की। इस दौरान उन्होंने कहा, अभी खरीफ की फसल का मौसम सामने आ गया है और ऐसे में खाद की कालाबाजारी नहीं होनी चाहिए, ऐसे करने वालों पर कड़ी कार्रवाई करें। कृषि विभाग ने कहा, हम तो पहले ही तिरासी लाइसेंस रद्द कर चुके हैं। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, जिला प्रशासन ने सूचना दी है, केसठ के रामपुर में कन्या आवासीय विद्यालय बनकर तैयार हो गया है। वहाँ छठी तथा सातवीं कक्षा के लिए अति पिछड़ा वर्ग की छात्राओं को निःशुल्क शिक्षा मिलेगी। 12 जुलाई तक इसके लिए आवेदन करने का समय है। अगर आपकी बिटिया मध्य विद्यालय हाई स्कूल में पढ़ती हो तो आप अपने विद्यालय से भी में नामांकन से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, पति और पत्नी के बीच पढ़ाई को लेकर विवाद हुआ है। हालांकि यह बड़ा प्यारा विवाद है, कभी-कभी होता है। या दोनों पति पत्नी बीते दिनों जो चौगाई के रहने वाले हैं मुरार थाना में पहुंचे थे। थानाध्यक्ष ने उनकी शिकायत सुनी। पति का कहना था, प्रयागराज में जो घटना हुई है कि पत्नी पत्नी को पढ़ाता रहा और वह एसडीएम होकर उसे ही छोड़कर चली गई। मैं वैसी स्थिति नहीं चाहता। यहाँ भी पत्नी का नाम खुशबू है, जो पिछले दस साल से पढ़ाई कर रही है, बीपीएससी की तैयारी कर रही है। अब वो कहती है, मैं आगे पढ़ू, पढ़ूँगी। पति का कहना है, ना बाबा ना, अब मैं आपको नहीं पढ़ाऊँगा। बहरहाल, ये इन दोनों को पुलिस ने घर भेज दिया है। वे खुद ही इस मामले को सुलझा लेंगे, ऐसा पुलिस का कहना है। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है। जिलाधिकारी अंशुल अग्रवाल ने बीते दिन कृषि टास्क फोर्स की जो बैठक की, उस दौरान बिजली विभाग के लिए भी एक अलग से निर्देश जारी हुआ। इसीलिए हमने खबर को अलग से आपके लिए सहेज दिया है। उन्होंने कहा है, खेती का समय आ गया है और जब जब बिजली की कटौती होनी है, जिस जिस घंटे में उसकी सूचना पहले ही मीडिया को दे दी जाए ताकि इससे किसान अवगत हो सकें और उन्हें कृषि कार्य करने में कोई दिक्कत न हो। चलते चलते आपके लिए एक छोटी सी सूचना, प्रत्येक रविवार को Buxar Khabar दिव्य दर्शन नाम से एक साप्ताहिक कार्यक्रम प्रस्तुत करता है, जिसमें आप देश के विभिन्न मंदिरों का दर्शन लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं Buxar Khabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।